आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ 1 is divisible by 3 जो numbers है उनकी so let's start the solution सबसे पहले अगर हम लोग देखे तो हमें क्या मिला हुए एक box मिला हुए छिक है यह हमारा box हो गया इसमें क्या है? cards है जिन पर numbers लिखी हुए है 1 to 20 1 से 20 तक तो clearly यहाँ पर total card कितने होगे that is the total cards numbers card वो कितने होगे मेरे 20 होगे ठीक है after that क्या है इसमें से निकाले गई है तो prime number अगर मैं लिखूँ तो क्या होते है that is the prime number और एक निकाले गई है the composite number composite number ठीक है तो सबसे पहले prime number अगर हम लोग देखे तो क्या होंगे that is 2 मेरा prime number है 3 prime number है 5 prime number है 7 prime number है 11 prime number है 13 मेरा prime number है 17 prime number है and 19 भी जो है prime number है तो total ये कितने होगे मेरे पास 8 numbers होगे ठीक है after that इनके इलावा जो बच गए वो composite number होते है prime number के इलावा जो total जो number है वो 20 है तो यहां से 20 minus अगर मैं 8 करूँगे तो कितने हो जाएंगे that is the 12 तो 12 मेरे composite number होगे थर्ड हमें चाहिए the number divisible by 3 तो divisible by 3 अगर मैं देखूँ by 3 तो first number that is 3 हो जाएगा फिर 6 हो जाएगा फिर 9 हो जाएगा फिर 12 हो जाएगा फिर 15 हो जाएगा फिर 18 हो जाएगा छिक है तो यह मेरे सारे number कितने किसे divisible by 3 होए तो यह total number कितने है that is 6 है मेरे पास तो after that अब मैं probability इनकी जो है calculate कर लेती हूँ first case अगर मैं देखूँ तो probability निकालनी है P of prime number चिक है probability of prime number तो वो मेरे पास किया है that is favorable outcome upon में total outcome तो prime number कितने है that is the 8 है और total numbers कितने है total score कितने है that is the 20 तो 8 by 20 हो जाएगा cut अब इसको कर लेते है 2 पे that is यहाँ पर मेरे पास हो जाएगा 4 और यहाँ पर मेरे पास हो गया 10 फिर में 2 पर कट कर लेती हूँ तो यह 2 हो जाएगा और यह 5 हो जाएगा तो probability कितने हागी that is 2 by 5 होगी मेरे पास ठीक है next मैं probability निकालती हूँ तो first case हो गया मेरे पास second case हम लोग calculate करते है that probability of composite number तो वो मेरे पास कितना हो जाएगा P of composite number तो वो होंगे that favorable outcome upon में total outcome तो favor में हमारे 12 numbers है ठीक है 12 card है and upon में पास हो जाएगा 20 तो मैं इसको 4 पे कट कर लेती हूँ that is यहा तो में पास 3 आ हजाएगा and यहां में पास हो जाएगा 5 ओके तो यहां पे में पास उाजाएगा 3 and यहां पे में पास हो जाएगा 4 पे कट करेंगे तो 5 probability is 3 by 5 third में case निकालती हूँ that is divisible by 3 तो probability of divisible by 3 अगर हम लोग देखे so that is why favorable outcome and upon में मुझे लिखना पड़ेगा the total outcome ठीक है तो total favorable outcome तो मेरी कितनी थी 6 and total outcome that is 20 तो हम इसको 2 पर कट कर लेते हैं तो यह मेरे पास 3 हो जाएगा and यह 10 हो जाएगा that is 3 by 10 तो यह हमारे final answers हो जाएगे okay thank you Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें doubt net app या whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 सूपर